Students, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So आज की जो वीडियो है उसमें हम CLASS-10 की English Reader जो बुक है उसके Question Answers को देखेंगे। तो आज की जो वीडियो उसमें हम क्लास उसकी Chapter-2 को देखेंगे। Chapter-2 जो है allergy, उसके Question Answers के बारे में जानेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं इस चैप्टर के Question Answers को। पहला क्वेश्चन जो है वो है कि what are the symptoms that tell you that you are suffering from any allergy diseases, what precaution would you take to overcome it. यानी कि वो क्या-क्या सिम्टम्स हैं उनको आप बताइए जिसके लिए that you are suffering from any allergy. अगर आप किसी allergy डिजीज से सफ़र कर रहे हैं तो कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं उसको बताना है, और साथ ही साथ what precaution you take, यानी कि कौन से प्रिकॉशंस आप उस समय लेंगे ताकि उससे आप निजात पा सके, उस मतलब, अ, इन्फेक्शन से, उस allergy डिजीज़ से निजात पा सके। तो पहला क्वेश्चन का आंसर हम पहले करते हैं कि hay fever, eczema, asthma, swelling a part और whole part of the body, gastroenterical problems etcetera are the symptoms that tells us that we are suffering from any allergy diseases. यानी कि किसी allergy डिजीज से जब आप सफ़र कर रहे हैं तो ये सारे सिम्टम्स हो सकते हैं आपको, हे फीवर, एक्जिमा, अस्थमा, किसी पार्ट का सूजन होना या फिर पूरे पार्ट का सूजन हो जाना, और गैस्ट्रोनिकल प्रॉब्लम, गैस से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती है वो सब चीज़ें हो सकती हैं। ये सारे सिम्टम्स हैं किसी allergy डिजीज़ के लिए। आगे देखते हैं, we can take some precautions to avoid allergy. अब हम कुछ प्रिकॉशंस ले सकते हैं, कुछ परहेज कर सकते हैं ताकि हम allergy से बच सकें। तो we should use pollen mask during house cleaning. तो जो पॉलन मास्क होते हैं उसको हम पहन सकते हैं ताकि हम हाउस क्लीनिंग के दौरान जाके हम allergy से बच सकें। We should clean our rooms with antibacterial liquids and use clean bed sheets, pillows, covers and clothes to save ourselves from allergens. Allergens जो होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं जिसके वजह से है ना allergy हमें हो जाती है, तो वही बोला जा रहा है कि अगर हम अपने आप को एलर्जेंस से दूर रखना चाहते हैं तो हमें इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना होगा कि हमें अपने इस रूम को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, और साफ़ करने के लिए रूम को हम एंटीबैक्टीरियल जो लिक्विड्स होते हैं उनका यूज़ करना चाहिए, और साथ ही साथ हमें बेडशीट्स वगैरह, पिल्लो कवर जो होते हैं उनको धो मतलब साफ़ सुथरा रखना चाहिए, उसको धो के रखना चाहिए, वॉश करके रखना चाहिए, और साथ ही साथ हमें जो कपड़े पहनने चाहिए वो, वो भी साफ़ सुथरे पहनने चाहिए ताकि हम अपने आप को एलर्जन से दूर रख सकें। और we should cover our whole body during cold and save our self from danger producing animals, है ना। अ, फिर वही बोला जा रहा है कि We should cover our whole body, यानी कि हमारे अपने शरीर को ढक के रखना चाहिए सर्दी के मौसम में, है ना, तो ताकि हम अपने आप को बचा सकें इन सब प्रॉब्लम से, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। और दूसरा क्वेश्चन है कि which type of common allergic diseases are generally found in children of zero to six years of age. अब पूछा जा रहा है कि किस तरीके की एलर्जिक डिजीजेस पाए जाते हैं, है ना, नॉर्मली, है ना, बच्चों में जो कि छः से जीरो से छः साल के एज की ग्रुप के होते हैं ना, उनके शरीर में किस तरीके की allergy वाली प्रॉब्लम्स पाई जाती हैं, तो वो देख लेते हैं। तो typhoid, influenza, smallpox etcetera are the common diseases which are generally found in children of zero to six year of age. तो ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, allergy डिजीज़ होती हैं, जैसे टाइफाइड, इन्फ्लुएंजा, स्मॉल पॉक्स जो है, ये सारी कॉमन डिजीज़ हैं जो कि जीरो से छः साल के बच्चों तक की, जीरो से छः साल के एज तक के बच्चों में पाई जाती है। चलिए तीसरा क्वेश्चन है कि what is allergy march, explain. अब allergy मार्च से क्या समझते हैं वो जान लीजिए कि the allergies which starts as eczema, है ना, वैसी एलर्जीज जो एक्जिमा के रूप में स्टार्ट होती हैं या फिर और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स, और या तो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स के साथ शुरू होती हैं और मे इवॉल्व इनटू अस्थमा, और वो तब्दील हो जाती हैं अस्थमा के रूप में, frequently involving respiratory system such as hyper reactivity and obstruction of the airways. और मतलब मुख्यतः अक्सर यही हो जाता है कि जब उन्हें अस्थमा होता है तो उसमें और भी प्रॉब्लम आ जाती है रेस्पिरेटरी, यानी कि श्वास संबंधित जो बीमारियां होती हैं वो वाले लक्षण कुछ दिखने लगते हैं, जैसे कि हाइपर रिएक्टिविटी, बहुत तेज़ी से मतलब रिएक्शन होने लगते हैं, and obstruction of the airways, हवा का अंदर ना जाना, ऐसा उसमें बाधा आने लगती है, है ना। This direct path of development is widely refer to as the allergy march. तो ये जो डायरेक्ट पाथ है, डायरेक्ट रास्ता है डेवलपमेंट का, मतलब इस तरीके से एक जो सिंपल एक्जिमा जो छोटी सी प्रॉब्लम थी वो बढ़ते बढ़ते इस तरीके से उसका डेवलप होना, है ना, जो रास्ता बनता है, है ना, उसको हम allergy मार्च करते हैं। यानी कहा जा रहा है कि allergy कैसे बढ़ रही है, कैसे तब्दील हो रही है दूसरे दूसरे प्रॉब्लम्स में, और वो एक तरीके से आपको मतलब हैवी प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है एट द लास्ट. तो इसको हम allergy मार्च करते हैं, यानी कि किस तरीके से allergy फैलती है हमारे शरीर में उसको दिखाया गया है। चलिए चौथा क्वेश्चन पढ़ते हैं। Name some particular diseases which are caused due to changing of weather, है ना। Also mention its remedial remedial measures, यानी कि कुछ पर्टिकुलर डिजीज़ के नाम बताइए जो कि जो चेंजिंग ऑफ वेदर यानी कि मौसम के बदलने की वजह से कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, जो बीमारियां होती हैं, उनके नाम बताइए और साथ ही साथ उनके रेमेडियल मेजर्स भी बताइए कैसे उसको ठीक किया जा सकता है। तो आंसर है कि typhoid, influenza, small pox, cough, hay fever etcetera are the diseases which are cause due to changing of weather. तो ये सारे प्रॉब्लम्स जो है, बीमारियां जो हैं, ये मौसम के बदलने की वजह से होती हैं, है ना।
तो अब देखते हैं पांचवा क्वेश्चन, है ना। Can allergic reaction be life threatening, name few of such instances of allergy. यानी कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो allergy रिएक्शन होती है ना, क्या वो लाइफ थ्रेटनिंग होती है, यानी कि आपकी जान की बाजी लग सकती है क्या उसमें, एलर्जिक रिएक्शन होने से क्या आ, वो जानलेवा होता है? लाइफ थ्रेटनिंग मतलब कह सकते हैं जानलेवा। तो एलर्जिक रिएक्शन क्या जानलेवा है? Name name few of such instances of allergy, यानी कि उसके कुछ पहलुओं के बारे में डिस्कस करिए। तो आंसर है कि yes, allergic reaction can be life threatening. जाहिर सी बात है, ये भी होता है कि एलर्जिक रिएक्शन की वजह से आपकी जान भी सकती जान भी जा सकती है। Using certain foods we may suffer with cholera and at last it may be cause of our life ending. यानी कि कुछ सर्टेन फूड्स होते हैं जिसकी वजह से आपको कॉलरा से आप बीमारी ग्रसित हो जाएंगे, फिर उसके बाद से कुछ और भी प्रॉब्लम्स होते जाएंगी, फिर उससे आप क्या हो जाएगा, आपको हो सकता है कि आपकी मृत्यु भी हो जाए। तो वही चीज़ बताई जा रही है यहाँ पे, है ना। फिर sometimes certain drugs may be the cause of the life threatening. कभी कभी तो ऐसा भी होता है कुछ ऐसी दवाइयाँ, ड्रग्स मतलब कुछ ऐसी दवाइयाँ भी आप यूज़ करती हैं करते हो जिसकी वजह से आपकी जान जा सकती है, है ना। The bite of an ordinary insect can be life threatening. कभी कभी तो ये भी होता है कि एक छोटे मोटे कीड़े के काटने से भी किसी की जान जा सकती है, है ना। Thus there are many allergic reactions that can be life threatening. यानी कि बहुत सारे ऐसे एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं आपके जीवन में जिससे आपकी जान जा सकती है। चलिए लास्ट क्वेश्चन शायद है ये, है ना, हाँ ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है कि suggest a few possible ways to avoid allergy. अब आपको ऐसा करना है कि आपको बताना है कि किस तरीके से आप एलर्जीज़ को अवॉइड कर सकते हो। तो आ, मैंने यहाँ पे पहले भी आपको क्वेश्चन में आंसर नहीं बताया होगा, उसका आंसर यहीं पे आपको मिल सकता है कि also mention its remedial measures. तो वो किस तरीके से आप allergy को ओवरकम कर सकते हो उसके आंसर इसी में थे। तो मैं अभी इसमें, आप इसमें से ही यूज़ कर सकते हैं, है ना। चलिए तो आंसर है कि by adopting the following ways we can avoid allergy. मतलब ये सारे वेज तरीके आ, हम यूज़ करके allergy से निजात पा सकते हैं। तो वो देख लेते हैं कौन कौन से पॉइंट्स हैं। पहला है कि we should not walk in pollen season, है ना। पॉलन सीजन के दौरान हमें बाहर नहीं टहलना चाहिए। We should take hot food and should avoid cold food, है ना। हमें गर्म खाना लेना चाहिए और ठंडी खाने से बचना चाहिए, परहेज करना चाहिए। Our food should be cover not open. हमारे जो भोजन होने चाहिए वो ढके होने चाहिए प्रॉपर तरीके से, ओपन में नहीं होने चाहिए। जैसे कि रोड पे जो रेडी वगैरह लगा के, ठेले लगा के जो खाना बेचते हैं उन सबों से बच परहेज करना चाहिए। हमें हाइजीनिक खाना खाना चाहिए। We should avoid liquor, smoking and drugs. यानी कि हमें किस किस चीज़ का परहेज करना चाहिए। हमें लिक्योर यानी कि मदिरापान वगैरह नहीं करना चाहिए, धूम्रपान नहीं करना चाहिए और ड्रग्स का सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए।
We should keep ourselves neat and clean by taking daily bath, cutting our nails and also by using clean and washed clothes. यानी कि हम अपने आप को साफ़ रखना चाहिए हमें, है ना। जैसे कि हम रोज़ नहाना, मतलब रोज़ हमें बाथ लेना चाहिए, हमें रोज़ नहाना चाहिए और हमें अपने नाखून प्रॉपरली समय समय पे काटना चाहिए और हमें अपने क्लॉथ्स जो होने चाहिए साफ़ सुथरे करके पहनना चाहिए। और when we need medicine we should take it from a recognise medicine shop by the consulting to the doctor. और हाँ, कभी-कभी हमें जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं उसकी वजह से हम जब दवाइयाँ लेने जाते हैं तो उन दवाइयों को लेने के लिए हमें ध्यान देना चाहिए कि वो किसी अच्छे दवाखाना से हमें दवा लेना चाहिए और ये भी करना चाहिए अगर दिक्कत है तो डॉक्टर से भी कंसल्ट करके दवा लेनी चाहिए, है ना। और लास्ट टॉपिक जो है, we should avoid the things which are not suitable for us. और हमें वैसी चीज़ों का परहेज़ करना चाहिए जैसे कि जो हमारे लिए लाभदायक ना हो तो उसका हमें परहेज़ करना चाहिए। तो ये कुछ मेजर्स हैं जिसको आप फॉलो करके allergy से बच सकते हैं। तो आशा करता हूँ इस चैप्टर में कि Question Answers का आपको अच्छे से क्लियर हो पाएंगे। और अगर कोई क्वेरी तो फिर भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।